Hello student, I am Meetu Sharma from Global Teacher Academy. आज मैं आपके सामने मंदिर स्थापत्य कला की तीन शैलियों में से बेसर, नागर और द्रविड़, इनमें से मैं आपके सामने द्रविड़ स्थापत्य कला की फीचर्स और विशेषताओं के बारे में चर्चा करने जा रही हूँ। Dravid architecture style of temple mentioned as one of the three style of temple building. यह मंदिर निर्माण की तीन कलाओं में से एक है, द्रविड़, नागर और बेसर। द्रविड़ आर्किटेक्चर स्टाइल को अगर आप देखेंगे तो यह बेसिकली सदर्न इंडियन स्टेट्स के फीचर्स हैं। दक्षिण भारत राज्यों की विशेषताएं हैं जैसे तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला और आंध्र प्रदेश। यहाँ पर ध्यान देंगे कि Dravid architecture sub divided into five style, स्थापत्य कला की पांच शैलियों में विभाजित है, जैसे पल्लव शैली, चोल शैली, पांड्य शैली, विजयनगर शैली और उत्तर पांड्य शैली या मदुरा शैली में विभाजित किया गया है। अब अगर आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछते हैं कि द्रविड़ आर्किटेक्चर कितनी शैलियों में डिवाइड किया गया है, आप अपना आंसर कोड के माध्यम से चयन करें तो आपके इन पांचों में से आप अपने आंसर को कोड के माध्यम से चयन करेंगे। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट, तो द्रविड़ स्थापत्य कला मंदिर की क्या-क्या विशेषताएं हो सकती हैं। सबसे पहले आप देखेंगे जो टेम्पल है, मंदिर है, वो इनक्लोज्ड है with in a compound wall, एक जो है मिश्रित दीवार के भीतर घिरे हुए होते हैं जितने भी द्रविड़ स्थापत्य कला में मंदिर बनाए जाते हैं। दूसरा अगर आप इसकी विशेषता देखेंगे तो यहाँ पर जो है पिरामिड की भांति टावर होते हैं, जितने भी आपके टावर होंगे सब पिरामिड की तरह बनाए जाएंगे। मंदिर में इवन हिंदी कल्चर में आप जितने भी मंदिर देखते हैं उसमें एक इंट्रेंस गेटवे होता है, एक प्रवेश द्वार होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, गोपुरम। जैसा कि आप देख रहे हैं ये गोपुरम, ठीक मंदिर में प्रवेश द्वार को हम गोपुरम के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट फीचर में आप देखेंगे तो टावर और विमान आपके पास आएगा। The Viman is like a stepped pyramid that rise up geometrically rather than the carving shikhars of North India. विमान या टावर पाए जाते हैं जो चरणबद्ध पिरामिड की तरह होते हैं और उत्तर भारत के घुमावदार शिखर के बजाय ज्यामितीय रूप से ऊपर उठे हुए होते हैं। यानी कि द्रविड़ स्थापत्य कला की विशेषता क्या है, यह घुमावदार शिखर नहीं होते हैं बल्कि जियोमेट्रिकली या ज्यामितीय रूप से ऊपर उठते हुए आपको दिखाई देंगे।
टावर को अगर आप देखेंगे, the tower is topped by a dome shaped cupola and a crowning pot and finial. Dome shaped cupola. Tower में सबसे ऊपर अगर आप देखोगे इधर की ओर तो यहाँ पर गुंबद की आकार का शेप आपको दिखाई देगा। फिर आपके पास एक मुकुट पॉट होंगे और फिर फाइनली एक कलश लगाया जाता है। अगर इसको हम लोग सीक्वेंस से भी लगाने देते हैं तो सबसे पहले गुंबद होता है यानी कुपोला होता है, फिर आपके सामने एक मुकुट पॉट होगा और देन आपके सामने मंदिर में सबसे ऊपर के भाग पर जो बिठाया जाता है वह होता है कलश। दक्षिण भारत की और द्रविड़ स्टाइल की मंदिर की अन्य विशेषताओं में से आप देखेंगे अ लार्ज वाटर रिजर्वियर्स और a temple tank enclosed in the complex is general in South Indian temples. दक्षिण भारतीय मंदिरों के परिसर में एक बड़ा जलाशय या तालाब पाया जाता है। लगभग लगभग इधर पर आपके एक जलाशय या तालाब होते हैं जो इन मंदिर के परिसर पर पूरे तरीके से होते हैं। इस मंदिर परिसर में कहीं कोने में या कहीं एक विशेष जगह पर आपको तालाब दिखाई देगी। अब आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि द्रविड़ स्थापत्य कला से रिलेटेड हमारे पास कई स्थलाक हैं या कई साइट्स को रखे गए हैं, जैसे अंकोर वाट जो कहाँ पर है, कंबोडिया में है। चोलों के जितने भी मंदिर बने हुए हैं सब किस स्टाइल में, द्रविड़ स्टाइल में। एलोरा टेम्पल्स आपके पास किस स्टाइल में है, तो एलोरा टेम्पल भी द्रविड़ स्टाइल में है। हाम्पी विजयनगर शैली का एक पार्ट है और विजयनगर एडमिनिस्ट्रेशन हाम्पी। यहाँ पर आप देखेंगे हाम्पी भी किस स्टाइल से बना हुआ है, तो हाम्पी भी द्रविड़ स्थापत्य कला में बना हुआ है। और दूसरा आप देखेंगे तो महाबलीपुरम। अब आप यहाँ पर देखिए गोपुरम आपका प्रवेश द्वार माना जाता है। मंडप हम लोग किसे कहते हैं, तो मंडप एक तरीके का एक हॉल होता है। जैसे ही हम प्रवेश द्वार से अंदर जाते हैं, मंडप या एक हॉल आप कह सकते हैं, या आप कह सकते हैं कि संलग्न खंबे, तो संलग्न खंबे या हॉल एक मंडप होते हैं जो नाभिक कोशिका की ओर जाने वाले द्वार से पहले होता है। यह नाभिक कोशिका है आपका, नाभिक कोशिका जिसे हम लोग गर्भगृह के नाम से जानते हैं। गर्भगृह को अगर आप देखते हैं तो गर्भगृह आप किसे कहते हैं, जिसमें देवता की मूर्ति स्थापित की जाती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर आप देखेंगे तो देव मंदिर में नीचे से ऊपर की ओर उठते हुए कई विभाग होते हैं, ऐसे नीचे से ऊपर उठते हुए। पहला होता है जगती, दूसरा अगर आप देखेंगे तो दूसरा होगा अधिष्ठान, तीसरा होता है गर्भगृह, चौथा होता है शिखर और पांचवा होता है जिसमें शिखर के सबसे ऊपर और अंत में, जिसे हम लोग कहते हैं आमलक और कलश। तो आप ये देखें, वास्तुशास्त्र के अनुसार जो है वो जगती, अधिष्ठान, गर्भगृह, शिखर, आमलक और कलश। जगती क्या है? तो जगती मंदिर निर्माण के लिए एक ऊंचा चबूतरा है, जहां पर हम मंदिर निर्माण के लिए एक चबूतरा बनाते हैं और वो चबूतरा कैसा होता है? थोड़ा सा ऊंचा होता है। जगती को अगर हम प्राचीन काल में देखेंगे, Ancient History में देखेंगे, तो जगती को मंड कहा जाता था। जगती इज ऑल्सो कॉल्ड मंड। अगर आज प्रेजेंट की बात करें कि मंड क्या है, तो मंड is just like a chair, कुर्सी की तरह है। और गर्भगृह हम लोग उसे कहते हैं जहां देवता की मूर्ति स्थापित की जाती है।